ऑडियो वन, स्वच्छता मनुष्य का गौरव। लेखक, वेदमूर्ति तपोनिष्ठ पंडित श्रीराम शर्मा आचार्य जी। स्वच्छता का स्वास्थ्य से घनिष्ठ संबंध है। आरोग्य को नष्ट करने के जितने भी कारण हैं, उनमें गंदगी प्रमुख है। बीमारियाँ गंदगी में ही पलती हैं। जहाँ कूड़े कचरे के ढेर जमा रहते हैं, मलमूत्र सड़ता है, नालियों में कीचड़ भरी रहती है, सीलन और सड़न बनी रहती है, वहीं मक्खी, पिस्सू, खटमल जैसे बीमारियाँ उत्पन्न करने वाले कीड़े उत्पन्न होते हैं। उन्हें मारने की दवाएँ छिड़कना तब तक बेकार है जब तक गंदगी को हटाया न जाए। दवा आदि से इन्हें मारा जाए तो भी क्या हुआ? पैदावार ना रुके तो अगले दिनों वे उतने ही और पैदा हो जाएँगे जितने मारे गए या हटाए गए थे। कहना ना होगा कि हैजा, मलेरिया, दस्त, पेट के कीड़े, चेचक, खुजली, रक्त विकार जैसे कितने ही रोग इन मक्खी मच्छर जैसे कीड़ों से ही फैलते हैं। मलेरिया का विष मच्छर फैलाते हैं, मक्खियाँ हैजा जैसी संक्रामक बीमारी की अग्रदूत हैं। प्लेग फैलाने में पिस्सुओं का सबसे बड़ा हाथ रहता है। खटमल खून पीते ही नहीं, वरन रक्त को विषैला भी करते हैं। इन कीड़ों के द्वारा पग पग पर जो कष्ट होता है, असुविधा और बेचैनी उठानी पड़ती है, उसका कष्ट तो अलग ही दुख देता रहता है। निवास स्थान तथा उसके आसपास गंदगी का रहना स्वास्थ्य के लिए स्पष्ट खतरा है। गंदगी जितनी निकट आती जाती है, उतनी ही उसकी भयंकरता और बढ़ती जाती है। आग की तरह वह जितनी समीप आएगी, उतनी ही अधिक घातक बनती जाएगी। मैले कुचैले कपड़े होंगे तो उनकी दुर्गंध और कुरूपता हर किसी को अखरेगी। वस्त्र चाहे कितना ही कीमती क्यों न हो, यदि मैला कुचैला होगा तो उसकी कीमत देखने वाले की आँखों में दो कौड़ी की भी नहीं रहेगी, क्योंकि वह बेजान, बेजबान होते हुए भी पहनने वाले की, अपने मालिक की भरपेट चुगली कर रहा होगा। कह रहा होगा, मेरा कीमती होना भी इस गंदे आदमी ने बेकार बना दिया। मनुष्यता के प्रथम चिन्ह स्वच्छता की ओर हमें अधिक तत्परता के साथ आगे बढ़ना चाहिए। इस दिशा में जितनी प्रगति हो सकेगी, उतना ही यह समझा जाएगा कि पशुता को छोड़ा जा रहा है। स्वच्छता में मानवता का सम्मान है। भले ही कोई व्यक्ति निर्धन हो, अभाव के कारण घटिया, कम या फटे चिथड़े पहनकर दिन गुजारता हो, पर यदि उसके वस्त्र धुले हुए हैं, सलवट हटाने के लिए दबाए हुए हैं, फटी हुई जगह पर सिले हुए हैं, करीने से पहने हुए हैं, बटन ठीक लगे हुए हैं, तो आर्थिक गरीबी में भी दिल की अमीरी का इजहार कर रहे होंगे। ऐसा मनुष्य आर्थिक दृष्टि से अभावग्रस्त सिद्ध होते हुए भी व्यक्तित्व की दृष्टि से अपनी महत्ता अक्षुण्ण रख रहा होगा। वह दूसरों की सहानुभूति का पात्र तो हो सकता है, लेकिन घृणा का नहीं। शरीर, वस्त्र, घर, सामान, इन सभी क्षेत्रों में जो मलिनता पाई जाती है, उसका कारण भौतिक कठिनाई नहीं, मनुष्य का घटिया व्यक्तित्व ही एकमात्र कारण होता है। फुर्सत न मिलना, नौकर न होना, घर के अन्य लोगों का ध्यान न देना, आदि बहाने हो सकते हैं, तथ्य नहीं। तथ्य यह है कि स्वच्छता का मूल्य एवं महत्व नहीं समझा गया। उसके अभाव में होने वाली हानि को नहीं समझा गया। यदि जाना जाता तो बहानेबाजी का रास्ता अपनाने की अपेक्षा आलस्य छोड़कर गंदगी को हटाने के लिए परिश्रम किया जाता। इसमें समय एवं श्रम भी उतना नहीं पड़ता। आवश्यकता केवल सतर्कता की होती है। शारीरिक आलस्य जितनी गंदगी फैलाता है, उससे ज़्यादा मानसिक आलस्य का हाथ होता है। मन में गंदगी के प्रति घृणा नहीं होती तो वह जम कर बैठने लगती है। यदि मन में सतर्कता रहे और यह भावना बनी रहे कि गंदगी में लिपट कर हमें अपना व्यक्तित्व ओछा नहीं बनाना तो अवश्य ही यह सोचता रहेगा कि कहाँ मलिनता एकत्रित हो गई और उसे किस प्रकार दूर किया जाए। जब तक हमें किसी बात का लाभ समझ में नहीं आता, तब तक हम उसे करने के लिए तैयार नहीं होते। सच बात यह है कि न तो हमने गंदगी की हानि को समझा है और न ही स्वच्छता के लाभ को जाना है। इसलिए मनोभूमि ऐसी बन गई कि उसे गंदगी के साथ समझौता कर लेने जैसा कहा जा सकता है। आँख के आगे कूड़े करकट के ढेर लगे रहते हैं, पर वे खटकते नहीं। घर में नाली, पखाना, पेशाब घर बुरी तरह सड़ते रहते हैं, पर वो अखरते नहीं। कपड़े गंदे, गलीज रहते हैं, उनमें कोई बुराई नहीं लगती। सामान बिखरा है अस्त व्यस्त पड़ा है, पर उसे सुव्यवस्थित रखने की सूझ नहीं है। जैसा कुछ ढर्रा चल रहा है, चलता रहा है। छतों में मकड़ी के जाले हों, पर उन्हें हटाने की कभी इच्छा नहीं होती। दीवाल तिकलों में अनावश्यक कूड़ा कबाड़ भरा है, पर यह विचार नहीं किया जाता कि इसकी क्या उपयोगिता। पुरानी, टूटी रद्दी, बेकार, निकम्मी चीज़ें घर के कोने में भरी पड़ी रहती हैं। वे जो कभी किसी काम में नहीं आने वाली हैं, ऐसी चीज़ें ढेरों जगह ऐसे घेरे रहती हैं, अपनी छाया में गंदगी के परत जमा रखती हैं। यदि दृष्टिकोण परिष्कृत हो और ऐसा कबाड़ी की दुकान जैसा घर अनुपयुक्त लगे तो यह सूझ, सूझेगी ही कि क्या चीज़ रखने योग्य है और क्या हटाने योग्य। किस सामान के लिए कौन सा स्थान उपयुक्त और कौन सा अनुपयुक्त। यह सुरुचि जागृत हो और हर वस्तु यथास्थान सुव्यवस्थित ढंग से रखने पर उत्पन्न होने वाली सुंदरता अंतःकरण को आकर्षित करती है। तो कोई कारण नहीं कि उत्साह न उठे कि जिसके कारण बात बात में वह सारा कबाड़ खाना एक सुरुचिपूर्ण सदगृहस्थ के सुरम्य निवास का रूप धारण न कर ले। चोर वहाँ सेंध लगाते हैं जहाँ उन पर किसी की निगाह न पड़े। सोते हुए बेखबर लोगों के घरों में ही अक्सर चोरी होती है। जो जागते रहते हैं, सावधान रहते हैं। चोरों के प्रवेश न होने देने के बारे में वो सावधानी बरतते हैं। उनके यहाँ चोरी कदाचित ही होती है। गंदगी के संबंध में भी यही बात है। जो उसकी उपेक्षा करते हैं, हटाने का प्रबंध नहीं करते, आलस और उदासीनता का दृष्टिकोण अपनाए रहते हैं, उनके घर में धीरे धीरे मलिनता जमा होती चली जाती है। पर जिनकी आँखों में वह इतनी अखरे कि एक क्षण भी बर्दाश्त न कर सके, उसे हटाना अपना प्रथम कर्तव्य समझें तो फिर यह संभव नहीं कि वहाँ गंदगी पैर जमा सके।
रक्त में ऐसे श्वेत कण होते हैं जो बाहर से रोग कृमि प्रवेश होते ही उनसे लड़ने को तैयार हो जाते हैं और उन्हें मार भगाने के लिए तत्काल संघर्ष ठान लेते हैं। शरीर में जब तक यह क्रिया चलती रहती है, तब तक बीमारियाँ पैर नहीं जमाने पाती।